जिस तरह से शेर को जंगल का राजा कहा जाता है। इस वीडियो में हम आपको दस ऐसे ही भयानक इगल अटाक्स दिखाएंगे जिन देखकर आप भी इनके फैन बन जाएंगे। नमबर टेन स्टेलर सी इगल अटाक्स किटी वेक बर्ड्स स्टेलर सी इगल दुनिया के सबसे बड़े इगल में गिना जाता है। और यह उड़ते हुए भी काफी आसानी से शिकार कर लेता है। जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि यहां पर किटी वेक बर्ड्स अंडे देने के लिए बड़ी तादात में जमा हुए हैं। और तब ही आसमान में नजर आता है एक स्टेलर सी इगल। जैसे इसकी नजर इन पक्षियों पर पड़ती है। वैसे ही आसमान में अपने साड़े छे फीड लंबे पंखों को फैलाकर घूनते हुए शिकार के सही मौख़े के इंतजार करने लगता है। और जैसे वो मौका आता है ये इगल एक बुलिट की तरह नीचे आता है और उनमें से एक बर्ड को पकड़ने की कोशिश करता है। लेकिन किटी वेक बर्ड को भी इस एगल के बारे में फली भाती पता है। इसे वे जैसे वो अपनी तरफ आते हुए इस खत्रे को देखते हैं। वे सभी बचाव के लेक साथ मिलकर उड़ने लगते हैं। ताकि एगल कन्फ्यूस हो जाए। उनकी चाल काम आती है। और कुछ देर के लिए ऐसा होता भी है। मगर इगल भी उनकी चाला की पकड़ लेता है। और एक किटी वेक पर अपने पंजों से छपकता माता है। इगल के पंजे नुकीले और क्याफी ताक्तवर होते हैं। इगल के सबसे बड़ा वेपन उसकी शानदार आखें होती हैं। जिनकी मुदद से ये अपने शिकार को लगबख 15,000 फीट की दूरी से भी आसानी से देख सकता है। यानि कि इतने में आप एक के उपर एक करके लगबख 6 बुर्ज खलीफा खड़े कर सकते हैं। और इसी पैनी नजर से ये इगल समुदर में तेरते हुए इस साप को देख लेता है। ये साप अपने आप में बहुत खतरनाक है और इससे पंगा लेना बिल्कुल भी आसान नहीं होने वाला है। वहीं ये इगल हवा के चुंके की तरह आता है। और इस जहरीले साप को ठाकर फरार हो जाता है। आपको बता दें कि समुदरी साप की लंबाई लगबख 3-5 फीट के बीच में हैं। और इसे संभालना इगल के लिए भी कठिन होने वाला है। मगर उ इसे अपने बच्चों के साथ बड़े मज़े से खाता है। नंबर 8. मार्शल इगल अटाक्स लिज़र्ड वैसे तो मार्शल इगल को अफ्रिका का सबसे बड़ा इगल मना चाता है। मगर एक मोनिटर लिज़र्ड के सामने ये जरा साही लगता है। उसके पाफ जूद भ एक मौनिटर लिजर्ड मार गिराया है मौनिटर लिजर्ड की लंबाई लगबग 8 फीट तक होती है यानि एक एक आम इनसान से भी ज्यादा लेकिन इस एगल के सामने उसकी एक नहीं चली आप इस वीडियो में देख सकते हैं कैसे इस एगल ने इतने विशाल जानवर को अपने पंजों से दबोच रखा है वहीं मौनिटर लिजर्ड खुद को बचाने की कुछ नाकाम कोशिशें करता तो है लेकिन एगल उसको बच के निकलने का एक भी मौका नहीं देता कभी इगल उसके शरीर को अपनी चोच से नोच कर खाने लगता है तो कभी उसे अपने नाखोन से पकड़ कर कूटता है देखकर तो लगता है कि आज तो ये इगल अच्छा खासा लंच करेगा आपने तो अल्रेडी देखी लिया है कि इगल दूसरे पक्षियों को मारने से बिल्कुल भी नहीं कत्रा था ऐसा है कुछ यहां भी होने वाला है यहां क्रेइन पक्षियों का एक बहुत बड़ा सा ग्रोप उड़ता हुआ जा रहा है और तवी वहाँ पर दो इगल आ जाते हैं उन दो इगल को देखते ही क्रेइन समझ जाते हैं कि उनके मौत का फरमाल लेकर आये हैं वो दो इगल दरसल एक बच्चे क्रेइन का शिकार करने के फिराक में है इगल चाहे जितना भी ताकत वर क्यों ना हो एक बड़े और जवान क्रेइन का शिकार वो हवा में नहीं कर सकते हैं क्योंकि क्रेइन पक्षी काफी फुर्थीले होते हैं मगर ये दो इगल भी बहुत मजह हुए शिकारी जान पड़ते हैं इसलिए वो एक यंग क्रेइन को अपने छुन से अलग करने में भी खामयाब हो जाते हैं जैसे ही वो क्रेइन अलग होता है एक इगल बुलिट की तरह आता है और उसे अपनी चोंच से पकड़ लेता है वैसे तो इगल बहुत सारा वजन लेकर उड़ सकता है लेकिन फिर भी इस क्रेइन को लेकर उड़ने में उसे थोड़ी दिक्कत होती है और वो नीचे गरने लगता है लेकिन कुछी तेर में फिर से वो क्रेइन को लेकर रवाना हो जाता है जान्वरों के बच्चे इगल के सबसे पसंदिदा खानों में से एक होते हैं क्योंकि उनका शिकार करने में इसे ज्यादा मेहनत मशक्कत नहीं करने पड़ती। और शायद वो खाने में ज्यादा टेस्टी भी होते होंगे। अब अगर वो बच्चा किसी बकरी का हो, तो बाध ही कुछ अलग है। क्योंकि खाना भी ज्यादा स्वाद में भी अच्छा। यहाँ इस इगल को आसमान में मंटराते देख। यह बेबी माउंटेन गोट्स डर के मारे भाग रहे हैं। लेकिन यह इगल उन पर तब तक हमला नहीं करेगा जब तक यह छुंड में हैं। वो बस अभी इन बक्रियों के अंदर अपना खाफ पैदा कर रहा है। ताकि वो सब अपनी चान बचाने के लिए जुंड से अलग होकर दरदर भागने लगे। सब कुछ इगल के प्लैन के साब सही हो रहा है। सारी गोट से एक दूसरे से अलग हो चुके हैं। जिन में से एक कोई शाते रीगल ने अपने पंजों से पकड़ा और उडान फ़र लिया। उस भारी शिकार को लेकर उड़ने में भी इस इगल को कुछ भी दिक्कत नहीं हो रही। ये मासूम बक्री आज इस इगल और इसके पूरे परिवार का खाना बनने वाला है। वैसे तो इगल काफी ज्यादा खतराख है। लेकिन अगर उसका सामना चंगल के राजा शेर से हो जाए तो क्या होगा। अगर आप सूच रहे हैं कि इगल की हार होगी तो आप खलत हैं। आप इस वीडियो में अगर हम देखें तो दोनों ही लड़ने की फिराग में और जब लडाया शुरू होती है तो मामला 50-50 का दिखाई देता है। लेकिन शेर अपने बंजे की मदद से खुद को डिफेंड कर लेता है। वहीं दूसरी और इगल भी अपने चोच से बराबर हमला करता है। एक टाइम पर तो शेर भी इगल से ड़र कर पीशे हट जाता है। और जब शेर को लगता है कि इस से जीतना मश्किल है तो अंद में हार मान कर इगल के छोड़ कर वहाँ से आ जाता है। गोल्डन इगल एगल के सबसे खुखार प्रजातियों में इसे एक माना जाता है। और इसकी शिकार करने की तकनीक बिला जवाब है। जब ये किसी शिकार को देखते हैं, तो अपने पंक खोल का लगबख 300 किलो मीटर पती घंटे से भी टेज रफ़तार में उस पर हमला बोल देते हैं, यहाँ पर हम देख सकते हैं कैसे ये गोल्डन एगल एक जैक रैबिट पर हमला करने की फिराग में हैं, हाला कि जैक रैबि भी छोड़ने वालों में से नहीं है, वो इसका पीछा करता है, और सही मौखा देखते ही इस पर तूट परता है, अपने तेज नाखुनों से वो रैबिट को जमीन पर ही दबा के रखता है, और वो रैबिट हिल भी नहीं पाता, नम्मो त्री, गोल्डन एगल अटैक्स हे इस वीडियो में एक और कोल्डन एगल एक हेर का शिकार करने वाला है, ये मासूम से हेर्स इस खतराग एगल को देखकर कुछ देर के लिए फ्रीज हो जाते हैं, उन्हें इस वक्त कुछ समझ नहीं आरा कि वो क्या करें, इसलिए अपनी जान बचाने के लिए दर दर भाग के जंगल में फंस ही जाता है, गोल्डन एगल अपनी पूरी ताकत के साथ उस हेर्ड को जमीन पर तबोच के अपने पंजों और चोंच की मदद से पूरी तरह खायल करते थी है, और उसके शरीर को चीर भाड़ कर खाने लगता है, आपको बताने कि इनके पंजों के करने के लिए काफी होता है, नमबर टू, इगल अटाक्स इगल, अब तक तो आप समझी गए होंगे कि इगल कितना खतरनाक होता है, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है, कि अगर किसी इगल का सामना किसी दूसरे इगल से हो जाए, तो क्या होगा, कौन जीतेगा ये चंग, त समंदर से एक मचली का शिकार करने के फिराग में आया है, लेकिन अलने के लिए, आज इसने अपने शिकार के लिए हलत जगा चुन ली, यहाँ पर दो इगल पहले से ही मौजूद है, जिनका इस पूरे एरिया पर राच चलता है, यह अकेला इगल इस बात से अंजान था, क इसके बाद चुरू होती है, आसमान के राजाओं के बीच की आसमानी जंग, अब यहाँ दोनों इगल उस मचली को पकड़ कर गोल गोल घूमने लगते हैं, जो देखने में बिलकुल एक हेलिकाप्टर के पंखे जैसा लगता है, कुछ देर बाद उनमें से एक हार मान कर व पीच करते हैं, ठीक वैसे ही, जैसे आज यह हार पी इगल, इक बंदर का शिकार करने के लिए आया है, इस पेड़ पर चढ़े सभी बंदर, इस बात से अभी अंजान है, कि उनमें से किसी एक की मौत आसपास ही कही मन रा रही है, यह इगल भी बड़ी चाना की और शान्ती से उड़ते हुए आता है, और उसे उठाकर अपने खोसले के पास लेकर चला जाता है, जिसके बाद इस इगल का बच्चा इस बंदर को चीर फार कर खा जाता है, इगल जैसा खदरनात पक्षी आपको शायरी कहीं देखने को मिले, चाहिए वो इगल की जिस भी प्रजाती क हो, एक बात तो पक्की है, अगर इनको अपना शिकार देख जाए, तो शिकार किये बिना यह से छोड़ते नहीं है, तो कैसी लगी आपको एगल का शिकार करने की वीडियो, हमें कॉमेंट करके शुरू बताएं, वीडियो को अभी क्या भी लाइक कीजिए, और ऐसी और झाल